बेटमा में देपालपूर विधायक विशाल पटेल द्वारा देपालपूर विधान सभा शेत्र की प्रतेग बेटी के लिए अजे विधायक स्वर्गे जगदीश पटेल की स्मृती में दिये जाने वाले कन्यादान यूजना पैकेज का रविवार राप को वितरन कारिकरम रखा गया धार रोड पर आयूजित हुए सादे समारो के दौरान तेरा बालिकाओं वनके परिजनों को चबालीस बरतन एक क्विटल आटा पांच साड़ी में कपके तैल डब्बा सहित पांच सो लोगों की भोजन सामगरी वितरन की गई उलिकनिया है कि विधायक विशाल पटेल पूर में विवास सम्मेलन आयूजित कर प्रतिवर्ष एक सो से अधिक बालिकाओं का कन्यादान कारिकरम आयूजित करते थे परंतु विगत दो वर्षों से कुरूना के चलते इस वर्ष एक जन्वरी से देपालपूर विधान सभा की बेटी के विबा करने वाली बालिकाओं को विबा सामगरी वितरन किया जा रहा है इस अफसर पर ब्लॉक अध्यक्ष सहित पार्टी कारिकरता मुख्यरूप से उपस्थित थे गरीब परिवार के लिए जो बेटियों के लिए जो साहिताराशी है ऐसे विदायक हमारे जो इस कोईड महामारी के कारण के परिवार कमजूर होएं कमजूर और कमजूर हो गये उनके लिए पहले जो मुख्यमंत्री कन्यादान योजना चलती थी वो इस असन बंद की है उसके लिए हमारे विदायक की विशाल पटेल ने गरिप कन्याओं ले घर घर जाके सामगरिया वितरन करने से के अभी परिवार को फाइदा मिलेगा इस से और सब देपालपुर तेहसिल की तभी सबी अंगर के लिए बद बड़ी तोगात दी गई है कि एक जन्वरी से स्टार्ट कर दी गई थी हमारी एसी बहने हैं जो कोई नाइंटी को जैसे हो जो कामकार बंद पड़ा हुए हैं इसमें परिवार के लिए विदायक जी ने करीबन 500 आदमी का भोजन चुमालीज बड़तन मेक अप की एक स्टेल का डपा सकार की कट्टी एसे 500 आदमी का भोजन और दाइज की विवस्ता विदायक जी दुआ रखी गई है मंद बड़ेस के पेले ऐसे विदायक है जिन्नों ने ये सुविदा दी है आज गोर्मेंट भी नहीं ये सुविदा दे पा रही है जो विद अजे विदायक जेक्टिस पटल जी का सपना था और एसे कई सम्मेलन विदायक जी ने करवाए हैं पूर में लेकिन कोविद नाइनटी को देखते हुए आज ये घर-घर स्वेवा सुरू की है विदायक जी दुआरा हम विदायक जी का पूरी देपाल पूर सेसिल की ओर से इन दौर बेटमा से राजेंद्र सूरिवन्शी की रिपोर्ट